जैसे क्रिश्ना स्वागत है आपका हंसास इजी कोकिंग में आज चलिए आज के आपके लिए में जट पट वाला मिक्चर देखे लिए दिवाले की भागम भाव में आप इसी इजीली बना सकते हैं बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है सिर्फ पांच मिनिट में खाने म सुपर टेस्टी लगता है चलिए बनाते हैं इसके लिए मैं यहां सो ग्राम के करीब जो कॉन पापड आते हैं या फिर आप इसके कॉन पोह भी बोल सकते हैं वह ले लेंगे आपको इजली किसी भी किरेने की शॉप पर मिल दाएगा ये करीबन एक कप के पराबर होंगे अ चेक कर लेना जब तेरे अच्छे से गराम हो जाए जैसे जब हम पापड फ्राइब करते हैं वैसा ही हो लोना चाहिए तब इसमें अपने कॉन पोह या पापड जो है वो ढाल देंगे थोड़े थोड़े करें दो से तीन जोटी जमश काफी है एक बार के लिए इसे हम अगर आप चैनल पर नहीं है तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को अन्ते तक जरूर देखिएगा कुछ इंपोर्टेंट टिप्स भी धूंगी मैं अब इसे हमें एक बरतन में या फिजिसमें भी आपेस ही निकाल दो इसमें टिश्यू पेपर भी कर लेना है हमें जबी हलके से लाल होने लग जाए तो इसे तुरूंत निकाल लीजिए जदा ओवर कुक नहीं करना नहीं तो इस जल जाएंगे फिंगर टेस्ट खराव होज़कों निकाल लीजिए साइड में तक एक्स्रावल निकल जाए इनका बहुती अच्छे से होने चाहिए नहीं तो बहुत ज़्यादा ओई श्टत रहा है यहां दो चम्मच के करीब चटनी दाले लिए भुने हुए चनी की दाले इसे भी तुरंत फ्राइब करके निकाल लेना है क्योंकि यह अल्रड़ी सिखी हुई है बस इसे में तुबास क्रिस्पी करना था तो पीसे अच्छे से वराई करिएगा अविए जब चुझो कम आपके मिचर में डाल लेती है तीकि इतने कलर फुल लग रहा है ना मारा नमकी बहुत ही जल दीवन कर रही हो जाता है सिर्फ पांच मिने अधी चमच म काला नमक डाल देंगे अधी चमच लाल मिर्च अगर ओ थोड़ा सा नमक स्वाधन सार थोड़ा नमक क में डालना है कि काला नमक डालता हम अविने अच्छे से मिक्स कर देंगे इजिए उपट बन जाएंगे और सुपर टेस्टी लगें और आप इने भरतक इस्टोर करके रख सकते हैं और खाने वालों को बहुत पसंद आए द और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा देखिए लग रहे ना टेंप्टिंग से बहुत ही टेस्टी है आप इसे प्यास टमाटर काटके भी खा सकते हैं एंज़ाय करिए पाई